हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू के बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी पापड़। इसे बनाना बहुत आसान है, कुछ ट्रिक्स फॉलो करेंगे और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ध्यान से, जिससे कि जो भी बीच में बारीकियां बताई जाती हैं वो सब आप लोग देख सकें और आप भी बिल्कुल ऐसे ही पापड़ बना के रेडी कर सकें। बिल्कुल देसी स्टाइल में आज बनाएंगे और बहुत ही ज़्यादा शानदार पापड़ ये बन के रेडी होते हैं। जो कभी गलतियाँ हो जाती हैं इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल आसान हो जाएगा आपके लिए पापड़ बनाना। और रेसिपी पसंद आ जाए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलते हैं अपने पापड़ बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ किलो ये आलू ले ली है। जो पापड़ बनता है ना, बस वही आलू लिया है, इसको बॉईल कर लिया है और बॉईल करने के बाद इसे हमें छील लेना है। सिंपल कुकर में डाला है और बस पानी डाल के हमने इसमें दो सीटी मीडियम फ्लेम पे लगा दी है। और ये आलू का साइज़ भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल मतलब बहुत ज़्यादा ना बड़ा है ना ही बहुत ज़्यादा छोटा है। तो मीडियम साइज़ का आलू है, दो सीटी आप लगाएंगे बहुत ही अच्छे से पक जाएगी। इन पापड़ों के लिए आलू अच्छे से पकी हुई होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आलू ज़रा सी भी कच्ची रह गई और आपने उसके पापड़ बना दिए ना तो सूखने के बाद वो फट जाते हैं। तो यहाँ पर आलू का पका होना बहुत ज़रूरी है। इस टाइम पर मैं होली के टाइम पर अपनी ससुराल आई हूँ, तो मम्मी की तबीयत ख़राब थी, तो मैंने कहा चलिए मैं ही पापड़ बना देती हूँ और आप सभी के साथ में वीडियो शेयर भी कर रही हूँ। तो I hope आप लोग भी इस वीडियो को एंजॉय करेंगे। आलू छीलने के बाद हमें इसे पीसना होता है, तो या तो आप सिलबट्टे पे इसको बिल्कुल बारीक पिस जाता है, ठीक है। अगर सिलबट्टा नहीं है तो आपको इस तरह से कद्दूकस करना होगा। इससे क्या होगा, जो आलू में लम्स होंगे, गांठें होती हैं, वो नहीं होती हैं। बस हमें मेन पर्पज़ यही है कि इसमें कोई भी गांठ नहीं, आलू की बड़ी गांठ नहीं आनी चाहिए। वैसे तो ये वाले आलू के पापड़ बनाना बहुत आसान होता है, लेकिन कभी-कभी कुछ गलतियां हो जाती हैं जिनकी वजह से हमारे पापड़ अच्छे नहीं बन पाते हैं। तो वीडियो में बहुत ही छोटी-छोटी जो बातें होती हैं ना, वो सभी मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा बर्तन नहीं रख रही हूँ, एक ही बर्तन में फटाफट आलू को लिया और उसको कद्दूकस कर रही हूँ। और एक ख़ास बात, इन पापड़ों को बनाने के लिए आपको आलू कैसी चाहिए, तो आलू यहाँ पे जो बलुही आलू होती है, एक रूखी सी रहती है ना, अंदर से ड्राई रहती है, वो आलू बिल्कुल भी मत लीजिएगा। जिस आलू में लस होता है, हल्का चिपचिपापन होता है, वही आलू पापड़ के लिए परफेक्ट होती है। तो बस यहाँ पे देखिए सभी आलूओं को हमने कद्दूकस कर लिया है इस तरीके से। और सभी आलूओं को अच्छे से मैश कर लीजिएगा, जिससे कि बिल्कुल डो के फॉर्म में रेडी हो जाए। अब इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, तो मसाले आप अपने पसंद से ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक चम्मच चिली फ्लेक्स लिया है, एक चम्मच जीरा लिया, आधा चम्मच अजवाइन लिया है और नमक अपने टेस्ट के अनुसार। तो यहाँ पे नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखिएगा, जैसे कि पापड़ में डालते हैं ना, पापड़ पतले होने के बाद सूख भी जाते हैं, तो इससे अच्छा है कि आप इसमें नमक की क्वांटिटी कम रखिए, हल्का सा नमकीन बस हो जाए, बस इतना ही आप ऐड करिएगा।
तो यहाँ पे देखिए सभी मसालों को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर कटा हरा धनिया डाल सकते हैं, कलौंजी डाल सकते हैं, जो भी फ्लेवर आपको अच्छा लगता है पापड़ में आप उनको इंक्लूड कर लीजिएगा। और बस इन सभी मसालों को डालने के बाद एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर देते हैं। आलू अगर हाथ में आपके चिपक रही है तो हल्का सा ग्रीस करिएगा, उसके बाद आप मिक्स कर लीजिएगा। बहुत ही अच्छे से ये स्मूथ हो जाएगा। फिर से हाथों को ग्रीस किया है, अब छोटी-छोटी हमें इसकी बॉल्स बना लेनी है। जितने बड़े साइज़ का आपको पापड़ चाहिए बस उस, उस हिसाब से आप बॉल्स बना के रेडी कर सकते हैं। तो रोटी के बराबर आपको अगर चाहिए तो रोटी के बराबर ही आपको लोई लेनी होगी। मैं थोड़ा सा रोटी से छोटे बनाऊँगी। इन पापड़ों को आप दो तरीके से बना सकते हैं। तो पहला तरीका तो ये है कि इस तरीके से आप छोटे-छोटे पेड़े बनाकर साइड में रखते जाइए और फिर उसके बाद आप पापड़ बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक प्लेट में इसी तरीके से पहले गोला बना के उसको हल्का सा चपटा कर दूँगी और इसको पेड़े का शेप दे के साइड में रख रहे हैं एक प्लेट में। हाथ अच्छे से ग्रीस होने की वजह से ये जो आलू का मिक्सचर है हमारे हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और ऊपर से इसके इस तरीके से तेल लगा दीजिएगा। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि घर में किसी को पसंद नहीं है रिफाइंड ऑयल, इसलिए मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ कर रही हूँ। अब इसके ऊपर हमें इस तरीके से रखना है एक पॉलीथीन सीट, मतलब कि नीचे तो पॉलीथीन सीट रखी ही है, ऊपर से भी हमें छोटी पॉलीथीन सीट रखनी है और इस तरीके से किसी भी प्लेट से प्रेस कर देना है। बहुत ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा, मतलब हल्का सा प्रेशर देंगे तो अपने आप ये पापड़ शेप ले लेगा। और फिर उसके बाद आपको अपनी फिंगर जो उंगलियां होती हैं ना, उससे प्रेस करते हुए आप इसको पतला कर लीजिएगा। तो पापड़ भी आप अपने हिसाब से, किसी को मोटे पसंद होते हैं, किसी को पतले पसंद होते हैं, तो अगर आपको पतले पसंद हैं तो आप थोड़ा सा ज़्यादा फैला दीजिएगा और अगर मोटे पसंद है तो थोड़ा सा कम कर दीजिएगा। तो पापड़ तो हमारा बन के रेडी हो जाएगा सेम तरीके से। अब यहाँ पे क्या करना है, जो हमने बॉल्स बना के रेडी किया है ना, थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करते हुए पॉलिथीन सीट के ऊपर रख देना है। जो हमारे पेड़े हैं उनके ऊपर हल्का सा ऑयल लगा है और ऊपर से पॉलिथीन सीट रख के जैसे ही आप प्रेस करेंगे ना, ये बहुत ही आसानी से शेप ले लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा शेप आ रहा है और इनका कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। इस तरीके से अगर बनाएंगे ना तो आपके पापड़ कभी भी लाल नहीं होंगे, काले नहीं होंगे, बिल्कुल बहुत ही परफेक्ट कलर आएगा और आप इनको सालों साल स्टोर कर सकते हैं। बीच में बस थोड़ी बहुत धूप दिखा दीजिएगा दो तीन बार, फिर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये पापड़ ज्यों के त्यों जैसे अभी बन के रेडी होंगे ना, ऐसे ही साल भर बाद भी आपको मिल जाएंगे।
अभी होली का फेस्टिवल आ रहा है, आप इन पापड़ों को बनाकर एंजॉय करिए, बहुत ही चटपटे होते हैं। एज अ स्नैक्स आप इसको टी टाइम के लिए भी ले सकते हैं, मतलब कि जब भी आप चाय बनाएं शाम को इसको फ्राई करिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और टेस्ट में तो लाजवाब है। सबसे पुराना मतलब अगर पापड़ कहें तो ये और चिप्स ही आता है मेरी नज़र में। जब मम्मी बनाती थी ना तो हम लोग गोले बनाया करते थे और चिप्स और ये आलू के पापड़ तो ज़रूर ही बनते थे, कुछ बने या ना बने। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो इनको फटाफट से आप बना सकते हैं। बहुत ही पतले होने की वजह से एक दिन में ही ये सूख भी जाते हैं और इन पापड़ों को आपको धूप में रखने की भी ज़रूरत नहीं है। और इन पापड़ों को बनाने का एक दूसरा तरीका और है, बस इसी तरीके से पॉलीथीन रखिए और आपको प्लेट रखने की ज़रूरत नहीं है, बस अपनी फिंगर की हेल्प से आप इसको बढ़ाते जाइए। जैसे जैसे आप प्रेस करेंगे अपने आप ही शेप ले लेगा। और ये देखिए हमारा पापड़ बिल्कुल रेडी है, सभी पापड़ों के जैसा ही, मतलब साइज़ में भी इक्वल है। और बस इसमें कुछ नहीं करना है, बस पॉलीथीन शीट डालनी है और फैला देना है। वैसे तो इन पापड़ों को बनाने के लिए मार्केट में मशीन भी आती है, लेकिन यहाँ पर मुझे कोई ख़ास ज़रूरत लग नहीं रही है और फटाफट से ये ऐसे भी बन जाते हैं। अगर आपके पास मशीन है तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं इन पापड़ों को बनाने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइज़ में हमने ढेर सारे पापड़ बना के रेडी किए हैं। मैं इन पापड़ों को धूप में नहीं डाल रही हूँ, रूम के अंदर ही मैंने पॉलीथीन सीट को रखा है और फ़ैन चला के इसको सुखा लेंगे, क्योंकि मम्मी ने बोला कि भाई बंदर बहुत आते हैं, हमारे यहाँ मंकी बहुत आते हैं, इसलिए छत में नहीं डाल सकते हैं। और ये देखिए चार पाँच घंटे के बाद फ़ैन की हवा में कितने अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। मतलब एक साइड से तो ये ड्राई हो गया है और दूसरी साइड से ड्राई नहीं है, लेकिन पॉलीथीन को बहुत ही आराम से ये छोड़ रहे हैं। मतलब कि इनको पलटने में भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। वैसे आप नहीं भी पलटेंगे तब भी ये ड्राई होके अपने आप पॉलीथीन को छोड़ देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। एक बार आप इस तरीके ज़रूर बनाइएगा और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। सबसे अच्छा है फ़ैन की हवा में ही आप सुखा लीजिए, तो इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। एक दिन में पूरा, मतलब एक दिन आपको देना होगा और ये अच्छे से सूख जाएंगे। जब ये अच्छे से सूख गए हैं उसके बाद मैंने इसको धूप में रख दिया था दो घंटे के लिए, जिससे कि इनमें बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आ जाए। और अगर आपको स्टोर करने हैं पापड़ तो आपको धूप दिखाना बहुत ज़रूरी होगा। तो चलते हैं फ्रेंड्स, इनको हम फ्राई करके भी देख लेते हैं कि किस तरीके से बनकर रेडी होंगे। एक कढ़ाई में मैंने तेल को गर्म किया है, अच्छे से गर्म कर लिया था, फिर गैस का फ्लेम मीडियम किया है और मीडियम फ्लेम पर आप इन पापड़ों को फ्राई करिएगा, बहुत ही अच्छे बनते हैं। और इनको फ्राई करने के लिए आप किसी टोंग का यूज़ करिएगा। यहाँ पे मैं रोटी सेकने वाला चिमटा ली हूँ, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। मेरी ससुराल में तो जब भी कभी सब्ज़ी बनती है ना तो कुछ पापड़ फ्राई कर देते हैं बच्चों को खाने के लिए, तो ये मतलब हैबिट में आ चुका है। और जब भी कभी सब्ज़ी बनती है शाम को तो बस ये पापड़ ज़रूर फ्राई किए जाते हैं, सभी लोग इसको बहुत एंजॉय करते हैं।
अभी हाल ही में मैंने बहुत सारे पापड़ की रेसिपी अपने चैनल पर शेयर की है, सभी लोगों ने बहुत पसंद किया है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आप सभी के साथ में लिंक शेयर कर दूंगी, या तो आप डायरेक्ट चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं। बहुत सारे पापड़ हैं, जैसे साबूदाना है, चावल है, सूजी है, बहुत तरीके के हैं, आप लोग भी पसंद ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने अच्छे से पापड़ हमारे फ्राई हो चुके हैं और देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। आप इन पापड़ों को तोड़ के देखेंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्रिस्प है। आवाज़ आप सुन ही सकते हैं कितने बढ़िया और कितने क्रिस्पी पापड़ बनके रेडी हुए हैं। I hope आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आगे आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। आप लोग इसे एंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।